एक दिन महाराज ने रात भर पूरी सब्जी बनाने का आदेश दिया। कई मन पूरियां उतारी गरियो। आश्रम में कोई उत्सव था नहीं। बाबा के इस आदेश का प्रयोजन किसी की समझ में नहीं आया। दूसरे दिन अन्य दिनों की भांति जितना प्रसाद वितरण होना था हुआ और अत्यधिक मात्रा में तैयार सामान बचा रह गया। इतना सामान व्यर्थ हो जाएगा ऐसी शंका कार्यकर्ताओं के मन को विचलित कर रही थी। इतने में शाम के समय आश्रम के सामने की सड़क में एक बस में मशीन संबंधी कुछ खराबी आ जाने से वह चालक के नियंत्रण के बाहर हो गई और सड़क की दीवार से टकराई। उसके आगे के दो पहिए सड़क के बाहर खड्ड में चले गए और गाड़ी सड़क के आर पार इस प्रकार खड़ी हो गई कि उसके दोनों ओर लगभग डेढ़ सौ बसों का जमघट हो गया। उस समय कैची में एक चाय की दुकान के अलावा और कोई दुकान नहीं थी। धीरे धीरे कैची की घाटी में अंधेरा हो चला और इस विषम परिस्थिति का किसी के पास उपचार भी न था। बस में बैठे लोगों को भूखे रहकर रात भर सर्दी खानी थी। बाबा ने सब लोगों को आश्रम में बुलाकर गरम गरम चाय पिलाई और भर पेट खाना खिलाया। महिलाओं और बच्चों को बिस्तर देकर आश्रम में सुलवाया और मर्दों को कंबल दिए ताकि वे बस में रात गुजार सकें और अपने सामान की देखभाल भी कर सकें। यात्रियों के आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा। जो सुख सुविधाएं उन्हें प्राप्त हुई उसकी उस समय उस निर्जन स्थान में वे कल्पना भी नहीं कर सकते थे। आश्रम के कार्यकर्ताओं की तो आंखें खुल गई, उनके हर्ष का पारावार न रहा।